नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको शनिवार शनिदेव की व्रत कथा कहने जा रहे हो, यह कथा शनिवार व्रत सुनना बहुत आवश्यक है, तो चलो कथा शुरू करते हैं दोस्तों, यदि आप हमारे चैनल पर नए हो, तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें, एक समय स्वर्ग लोक में सबसे बद्धा कौन के प्रश्ण पर नौ ग्रहों में वाद विवाद हो गया, विवाद इतना बरहा कि परस पर भयंकर युद्ध की, स्थिती बन गई, निर्णय के लिए सभी देवता देवराज इंद्र के पास पहुँचे, और बोले, हे आपको निर्णय करना होगा कि हम में से सबसे बद्धा कौन है, देवताओं का प्रश्ण सुनकर देवराज इंद्र उल्जन में पढड़ी एच गए, इंद्र बोले, मैं इस प्रश्ण का उत्तर देने में असमर्थ हूँ, हम सभी प्रित्वी लोक में उज्जैनी नगरी म राजा विक्रमादित्य के पास चलते हैं, देवराज इंद्र सहित सभी ग्रह, देवता, उज्जैनी नगरी पहुँचे, महल में पहुँचकर जब देवताओं ने उनसे अपना प्रश्ण पूछा, तो राजा विक्रमादित्य भी कुछ देर के लिए परेशान हो उठे, क उचानक राजा विक्रमादित्य को एक उपाय सूझा और उन्होंने विभिन धातूओं स्वर्ण, रजत, चांदी, कांसा, ताम्र, तामबा, सीसा, रांगा, जस्ता, अभ्रक वलोहे के नौ आसन बनवाए, धातूओं के गुणों के अनुसार सभी आसनों को एक दूसरे के पीछे रखवा कर उन्होंने देवताओं को अपने-पने सिंहासन पर बैठने को कहा। देवताओं के बैठने के बाद राजा विक्रमादित्य ने कहा, आपका निर्णय तो स्वयम हो गया, जो सबसे पहले सिंहासन पर विराजमान है, वहीं सबसे बधा है। राजा विक्रमादित्य के निर्णय को सुनकर शनी देवता ने सबसे पीछे आशन पर बैठने के कारण अपने को छोटा जानकर क्रोधित होकर कहा, राजा विक्रमादित्य तुमने मुझे सबसे पीछे बैठा कर मेरा अपमान किया है, तुम मेरी शक्तियों से परिचित न बुद्ध और शुक्र एक महीने, व्रहस्पती तेरह महीने रहते हैं। लेकिन मैं किसी राश्य पर सारह सात वर्ष, सारह साथी तक रहता हूँ। बढ़े बढ़े देवताओं को मैंने अपने प्रकोप से पीधित किया है। राम को सारह साथी के कारण ही वन में जाकर रहना पढ़ा। और रावन को सारह साथी के कारण ही युद्ध में मृत्यू का शिकार बनना पढ़ा। राजा, अब तू भी मेरे प्रकोप से नहीं बच सकेगा। इसके बाद अन्य ग्रहों के देवता तो प्रसन्नता के साथ चले कुछ दिन ऐसे ही बीत गए। उधर शनी देवता अपने अपमान को भूले नहीं थे। विक्रमा दित्य से बदला लेने के लिए एक दिन शनी देव ने घोड़े के व्यापारी का रूप धारण किया और बहुत से घोड़ों के साथ उज्जेनी नगरी पहुँचे। राजा विक्रमा दित्य ने राज्य में किसी घोड़े के व्यापारी के आने का समाचार सुना, तो अपने अश्वपाल को कुछ घोड़े खरीदने के लिए भेजा। घोड़े बहुत कीमती थे। अश्वपाल ने जब वापस लोटकर इस संबंध में बताया तो राजा विक्रमा दित्य ने स्वयम आकर एक सुन्दर वशक्तिशाली घोड़े को पसंद किया। घोड़े की चाल देखने के लिए राजा उस घोड़े पर सवार हुए तो वह घोड़ा बिजली की गती से दौध पद्धा। तेजी से दौधता घोड़ा राजा को दूर एक जंगल में ले गया। और फिर राजा को वहां गिरा कर जंगल में कहीं गायब हो गया। राजा अपने नगर को लोटने के लिए जंगल में भटकने लगा। लेकिन उन्हें लोटने का कोई रास्ता नहीं मिला। राजा को भूख प्यास लगाई। बहुत घूमने पर उसे एक चरवाहा मिला। राजा ने उससे पानी मांगा। पानी पीकर राजा ने उस चरवा तो राजा ने उसे बताया कि मैं उजजयनी नगरी से आया हूँ राजा के कुछ देर दुकान पर बैठने से सेठ जी की बहुत बिक्री हुई सेठ ने राजा को बहुत भाग्यवान समझा और खुश होकर उसे अपने घर भोजन के लिए ले गया सेठ के घर में सोने का एक हार खूंटी पर लटका हुआ था राजा को उस कमरे में छोड़ कर सेठ कुछ देर के लिए बाहर गया तभी एक आश्चर्य जनक घटना घटी राजा के देखते देखते सोने के उस हार को खूंटी निगल गई सेठ ने कमरे में लोटकर हार को गायब देखा तो चोरी का संदेह राजा पर ही किया क्योंकि उस कमरे में राजा ही अकेला बैठा था सेठ ने अपने नौकरों से कहा कि इस परदेशी को रस्सियों से बांध कर नगर के राजा के पास ले चलो राजा ने विक्रमादित्य से हार के बारे में पूछा तो उसने बताया कि उसके देखते ही देखते खूंटी ने हार को निगल लिया था इस पर राजा ने क्रोधित होकर चोरी करने के अपराध में विक्रमादित्य के हाथ पाउं काटने का आदेश दे दिया राजा विक्रमादित्य के हाथ पाउं काट कर उसे नगर की सड़क पर छोड़ दिया गया कुछ दिन बाद एक तेली उसे उठा कर अपने घर ले गया और उसे अपने कोलहू पर बैठा दिया राजा आवाज देकर बैलों को हांकता रहता इस तरह तेली का बैल चलता रहा और राजा को भोजन मिलता रहा शनी के प्रकोप की साड़े साती पूरी होने पर वर्षा रितु प्रारंब हुई राजा विक्रमादित्य एक रात मेध मलहार गा रहा था कि तभी नगर के राजा की लड़की राजकुमारी मोहिनी रत पर सवार उस तेली के घर के पास से गुजरी उसने मेध मलहार सुना तो उसे बहुत अच्छा लगा और दासी को भेज कर गाने वाले को बुला लाने को कहा दासी ने लौटकर राजकुमारी को अपंग राजा के बारे में सब कुछ बता दिया राजकुमारी उसके मेध मलहार से बहुत मोहित हुई आता उसने सब कुछ जान कर भी अपंग राजा से विवाह करने का निश्चे कर लिया राजकुमारी ने अपने माता पिता से जब ये बात कही तो वे हैरान रहे गए राणी ने मोहिनी को समझाया बेटी तेरे भाग्य में तो किसी राजा की राणी होना लिखा है फिर तू उस अपंग से विवाह करके अपने पाव पर कुलहाडी क्यूं मार रही है राजकुमारी ने अपनी जिद नहीं छोड़ी अपनी जिद पूरी कराने के लिए उसने भोजन करना छोड़ दिया और प्राण त्याग देने का निश्चे कर लिया आखिर राजा रानी को विवश होकर अपंग विक्रमादित्य से राजकुमारी का विवाह करना पड़ा विवाह के बाद राजा विक्रमादित्य और राजकुमारी तेली के घर में रहने लगे उसी रात स्वपह में शनिदेव ने राजा से कहा राजा तुमने मेरा प्रकोप देख लिया, मैंने तुम्हें अपने अपमान का दंद दिया है, राजा ने शनिदेव से क्षमा करने को कहा और प्रार्थना की, हे शनिदेव, आपने जितना दुख मुझे दिया है, अन्या किसी को ना देना शनिदेव ने कुछ सोचा कर कहा, राजा, मैं तुम्हारी प्रार्थना स्वीकार करता हूँ, जो कोई स्त्री पूरुष मेरी पूजा करेगा, शनिवार को व्रत करके मेरी व्रत कथा सुनेगा, उस पर मेरी अनुकमपा बनी रहेगी प्रातहकाल राजा विक्रमादित्य की नींद खुली तो अपने हाथ पाँव देखकर राजा को बहुत खुशी हुई, उसने मन ही मन शनिदेव को प्रणाम किया, राजकुमारी भी राजा के हाथ पाँव सही सलामत देखकर आश्चर्य में दूब गई तब राजा विक्रमादित्य ने अपना परिचे देते हुई शनिदेव के प्रकोप की सारी कहानी सुनाई सेथ को जब इस बात का पता चला तो दोड़ता हुआ तेली के घर पहुचा और राजा के चरणों में गिर कर क्षमा मांगने लगा राजा ने उसे क्षमा कर दिया क्योंकि यह सब तो शनिदेव के प्रकोप के कारण हुआ था सेथ राजा को अपने घर ले गया और उसे भूजन कराया भूजन करते समय वहां एक आश्चर्य जनक घटना घटी सबके देखते देखते उस खूटी ने हार उगल दिया सेथ जी ने अपनी बेटी का विवाह भी राजा के साथ कर दिया और बहुत से स्वर्ण आभूशन धन आदी देकर राजा को विदा किया राजा विक्रमादित्य राजकुमारी मोहिनी और सेच की बेटी के साथ उज्जयनी पहुँचे तो नगरवासियों ने हर्ष से उनका स्वागत किया अगले दिन राजा विक्रमादित्य ने पूरे राज्य में घोशना कराई की शनिदेव सब देवों में सर्वश्रेष्ट हैं प्रतेक स्त्री पूरुष शनिवार को उनका व्रत करें और व्रत कथा अवश्य सुनें राजा विक्रमादित्य की घोशना से शनिदेव बहुत प्रसन हुए, शनिवार का व्रत करने और व्रत कथा सुनने के कारण सभी लोगों की मनो कामनाएं शनिदेव की अनुकमपा से पूरी होने लगी, सभी लोग आनंद पूर्वक रहने लगे